हाय फ्रेंड्स, जब तुम्हारे खुद के फैंस ही अगर तुम्हारे सेलिब्रिटी पे उसके कैरेक्टर पे डाउट करने लगे तो इससे बड़ी बेशर्मी कुछ हो नहीं सकती है। दूसरी बात यह है कि अब अगर एक परफॉर्मेंस से तुम ये जज करोगे कि यार वो कितनी खुश थी तो वो उसके साथ है, उसका कपल अच्छा है, तो ये आप लोगों पर है। हाँ, यहाँ पे मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि पवनदीप ने लाइफ में एक बड़ी गलती एक मामले में इवन अरुणिता ने भी की है कि उन्होंने कभी भी ये खुल के नहीं बोला है कि भाई वी आर कपल्स। हाँ, ये बात है कि अगर तो फिर कोई दूसरा बंदा वहाँ पे जाके स्टेज पे जाके उसको प्रपोज भी कर देता है और वो शर्मा जाती है, तो भाई ये तो एक क्या बोलते हैं मोमेंट बन गया भाई, बोलते हैं ना वो मीम्स बनते हैं, देखो मोमेंट है भाई, मोमेंट है, तो वो वाला लोग तो भाई जोड़ी लगा ही देंगे। और बट मुझे याद है एस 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 थ्री के वक्त भी तो आपने अरुणिता के साथ गलत गलत कुछ ना कुछ कहा था, उसके कैरेक्टर को लेके डाउट किया था। मेरा ये कहना है कि अगर मान के चलो अब वो जो स्टेज पे, अगर स्टेज पे कोई एक परफॉर्मेंस चल रहा है, चलो ठीक है कर भी दिया प्रपोज, भाई देखो अगर एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि कोई पर्सनल बातें जब रहती है तो ऐसी ओपनली कुछ मामलों में होता है भाई, वो हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ वगैरह करते हैं। क्या अरुणिता आपको उस टाइप की लगती है कि हाँ यार सबके सामने प्रपोज किया और वो एक्सेप्ट करेगी और दुनिया के सामने आएगी कि हाँ हाँ अब ये मेरा बॉयफ्रेंड है? अरे यार यूज़ योर लॉजिक यार। ऐसे बहुत से परफॉर्मेंसेस है, मुझे याद है वरुण धवन और श्रद्धा कपूर का आ, कौन सी फिल्म थी वो, ए बी सी डी चल रही थी, याद है ए बी सी डी टू, और उस टाइम पे वरुण धवन ने एक आ, कुछ आ, एक प्रपोज किया था सबके सामने श्रद्धा कपूर को, और बाद में जोड़ी वोड़ी जब बन आ, लोग वरुण श्रद्धा वरुण श्रद्धा चिल्लाने लगे तो वरुण धवन ने माइक लेके ये भी बोला था कि ओ भाई ये मेरी क्लासमेट थी एक टाइम पे, हाँ बहुत पहले की बात है जब हम बॉलीवुड में नहीं थे, लेकिन हमारे पेरेंट्स एक दूसरे को जानते थे बिकॉज वो सेलिब्रिटी थे, या एक का तो डायरेक्टर है वो, तो तो हाँ हम एक टाइम पे डेट कर रहे थे, लेकिन अभी सोचना भी मत, और हंसने लगे दोनों, याद है। तो वो यार कुछ मोमेंट्स होते हैं। और भाई आपने कितनी बार देखा रे अरुणिता और इसको नचिकेत को एक दूसरे के साथ कंटिन्यू कौन से शोज़ में देखा, ये बोल लो ना भाई। चलो ठीक है, आप लोग बोल रहे हो ना कि ये कपल है, ये ये करते वो करते, तो कितनी बार देखा, ये भी है। जैसे बॉलीवुड है, आजकल की मीडिया से वैसे कुछ छुपता नहीं है, और देखा होता ना बार बार तो भाई खबर फैल जाती। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ भाई कि ठीक है अगर इन लोगों ने भी नहीं बोला है ना कि arudeep इज़ नॉट कपल, तो ठीक है हम उसको अरुदीप को एज अ कपल नहीं बोलते हैं, बस खुश, क्योंकि उन्होंने भी नहीं बोला ना कभी अपने आप को। बट अगर वो अपने वो पवनदीप के फैमिली के साथ ये फंक्शन वो फंक्शन, ये रिलेटिव से मिल रही वो रिलेटिव से मिल रही, तो उसका क्या मतलब हुआ?
हाँ उसका ये भी मतलब है, कुछ HATERS बोलेंगे क्योंकि वो ज्योति की फ्रेंड है। भाई मतलब बस हेट फैलाना है तुम लोगों को। दूसरी बात, परफॉर्मेंस उनका बहुत अच्छा हुआ। मैं परफॉर्मेंस को लेके कुछ नहीं कह रहा हूँ, it was outstanding, Nachiket was good, Aru was brilliant. अब यहाँ पे मैं वो मेन मुद्दे पे भी आऊँगा, ये वीडियो को शेयर करना है बाय the way आपको, एक्सप्रेशन लेस एंड ऑल जो जो बोल बातें बोली गई है, मैं आता हूँ ना वहाँ पे। सबसे पहले मुझे ये पॉइंट क्लियर करने दो <clears throat> कि देखो आगे चल के अगर कपल होंगे कोई, चलो ठीक है इन्होंने नहीं माना है कि ये कपल है, आगे चल के अगर कोई दूसरा भी कपल हो जाता है, चाहे वो पवनदीप को दूसरी मिल गई और अरुणिता को दूसरा मिल गया, तो हम झूठ नहीं बोलेंगे, लेकिन इसका मतलब हम arudeep को सपोर्ट करेंगे ऐसा नहीं है ना। मैं एज अ सिंगर कर रहा हूँ दोनों को सपोर्ट। अभी तक शादी की बातें कहाँ हुई? क्या चैनल पे मैंने कभी बोला ये शादी कर रहे? बात यह है कि मैं arudeep इस जोड़ी को कर रहा हूँ सपोर्ट, इट्स नॉट लाइक कि तो चाहे वो आपके हिसाब से वो एक्सप्रेशंस दे एक दूसरे के साथ या ना दे, but they looks good together, इसीलिए arudeep पेज है ये, ये चैनल है। ये वो शादी करे तो ही है, ऐसा नहीं है कल जाके अगर ये किसी से भी कर ले वो उनका पर्सनल लाइफ का मैटर है, आई डोंट केयर। हाँ करे तो अच्छी बात है एक दूसरे के साथ, लेकिन ना खुश होके करे, ये नहीं कि भाई जस्ट पीपल क्या बोलेंगे वो, क्योंकि वो लाइफ का खुद का प्रश्न होता है। बट यहाँ पे जो एक सिनारियो दिख रहा है कि वो पवनदीप के फैमिली के साथ घूमना, उनके रिलेटिव्स से बातचीत करना, ये होना वो होना, और ऊपर से बस एक परफॉर्मेंस क्या दूसरे के साथ कर लिया तो भाई नहीं नहीं ये जोड़ी है भाई, क्या ना क्या बनाया इन लोगों ने, ARUKET, क्या वही ना। <laughs> अरे क्या यार, नहीं मतलब सही है फिर यार। तो ठीक है भाई, तुम लोगों का लॉजिक ये है और तुम्हारे अकॉर्डिंग वो कपल है तो तुम मानो, मैं तो नहीं मानूँगा। ठीक है, मैं इनको भी नहीं बोल रहा हूँ कपल, बस खुश। बट हाँ, इनके जो हरकतें हैं ना एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के फैमिली के साथ मिलना, ये कपल जैसे। सो arudeep को एटलीस्ट मैं कपल कहने को इसलिए तैयार हूँ कि इनके कुछ ना कुछ पिक्स वगैरह दिखते तो है। आप जिस बंदे के साथ कर रहे हो वो साल में एक दो बार एक इस, इसके साथ दिखता है because of the concert and event, बाकी कहाँ पे दिखता है? और इतना तो वो सीक्रेटिव नहीं रह सकता है ना बंदा। आजकल की जो मीडिया है वो छोटे छोटे, आपने देखा होगा बॉलीवुड के कितने अफेयर वफेयर को ये लोग पकड़ लेते हैं। वो कृति सेनन का वो एक कोई छपरी बॉयफ्रेंड देखा क्या अभी एक लेटेस्ट आया है, लोग उस वो चेहरा छुपा रहा था इतने दिन से, हाँ उसको कैप्चर कर लिया। वो तृप्ति डिमरी याद है, वो अभी कल परसों उसका वो एलियन जैसा दिखने वाला वो बॉयफ्रेंड भी देखो, वो उसका भी चेहरा सामने आया। भाई कुछ छुपता नहीं इन लोगों से। तो ये कौन है भाई? बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ की जो पीआर टीम है ज़्यादा डेंजर होती है, इनकी पीआर टीम ऐसी नहीं रहती है, नहीं नहीं भाई इनको मत दिखाओ इस टाइप का। तो अरुणिता और पवनदीप इतने बड़े ज़रूर होंगे, लेकिन पीआर टीम के मामले में बड़े नहीं है भाई। अगर कोई चक्कर होता ना उसका किसी के साथ तो वो पक वो ऑटोमेटिक आ जाता सामने।
ठीक है, तुमको मानना है तो मानो I don't care about it मैं यही कह रहा हूँ। बाय द वे हाँ रही बात वो एक्सप्रेशन और एक्सप्रेशन लेस की बात तो भाई वो तुम लोग वो हर एक की एक स्टाइल होती है। अब यहाँ पे है कि सोलो परफॉर्मेंस जब पवनदीप देता है या अरुणिता सोलो परफॉर्मेंस जब देती है तो वो बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस कर लेते हैं अपने आप को। और जब कपल परफॉर्मेंस होता है तो वो शांति से रहते हैं कभी कभी ही बहुत एक्सप्रेशंस देते हैं। तो उसके पीछे ये रीज़न है कि उन्होंने जो सॉन्ग्स एक दूसरे के साथ गाने के डिसाइड किए हैं, वो सॉन्ग्स ही वैसे। जब वो अकेले गाते हैं, तब उनके सॉन्ग्स थोड़े से, एक बोलते हैं ना, एक ज़्यादा एनर्जी वाले होते हैं। तो ये जब एक दूसरे के साथ गाते हैं, वो कपल वाले सॉन्ग होते हैं। तो भाई एक्सप्रेशन भी उसी हिसाब से देंगे ना, या कोई सैड सॉन्ग चल रहा है, चलो पवनदीप ने लिया बैंड बजाने लगा, ऐसा थोड़ी होता है गिटार लिया, ऐसा नहीं रहता है भाई। तो यूज़ योर ब्रेन यार I don't care और मैं कोई ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये लोग कंपलसरी कपल है या नहीं है। मैं सिर्फ़ ये बोल रहा हूँ कि HATERS इतना तो मत हेट करो कि मतलब लोग तुम पे हंसे यार। इस कॉन्सर्ट के बारे में बहुत से लोग मुझे बोले थे, भाई मैंने रिव्यू नहीं किया। भाई मुझे नहीं पता था, उड़ीसा वाला ये जो कॉन्सर्ट था ये पता नहीं था, वरना मैं रिएक्शन ज़रूर देता इस पर आज कल परसों पता चला मुझे। तो भाई इवन अरुदी, अरुणिता के फ़ैन पेजेस को जिनको मैं फॉलो करता हूँ, उन्होंने तक इस कॉन्सर्ट के बारे में कुछ नहीं डाला था। मैं क्या करूँ भाई? तो आप लोगों पर है भाई, जिसको जो बोलना है बोलो, सबको आज़ादी है, मैं कुछ नहीं कहूँगा। और मैं कौन हूँ किसी को डिफेंड करने वाला? अगर वो दूसरे के साथ खुश है तो है, हम कौन होते हो किसी को फोर्स करने वाले? बट अभी तक जो तुम डायरेक्ट कपल वाली बात कर रहे हो, वह सिनारियो जम नहीं रहा है भाई। कोई अच्छे प्रूफ लेके आओ, बाद में बात करेंगे कि ये कपल है या नहीं। अच्छे वाले प्रूफ लेके आओ, प्रूफ्स, ओके। इंस्टाग्राम खुला है, DIGVIJAY बोनावटे, पिक्स भेजो मुझे उन दोनों के। अगर तुमको लगता है ना कि बहुत प्राइवेट है भाई, हमारे पास कुछ तो ऐसे कमेंट डाल रहे, नहीं नहीं हमने ऐसे पिक्स देखे, हाँ तो डाल डालो ना भाई, दिखाओ ना पोस्ट, दिखाओ मुझे ऐसे वैसे पिक्स, मैं भी भाई थंबनेल में दिखा दूंगा कि हाँ भाई कितने सच्चे कितने नहीं। यूज़ योर लॉजिक यार।